क्रीमी और एकदम चटपटी मलाई प्रॉन की रेसिपी शेयर करूँगी। बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बनकर रेडी होगा और खाने में बहुत ही ज़्यादा मजायकेदार, बहुत ही मज़ेदार होती है। मलाई प्रॉन बनाने के लिए एक किलो प्रॉन को मैंने साफ़ करके रख लिया है। अब इन्हें मैरिनेट करते हैं। सबसे पहले इसमें डालेंगे वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। आप कुटी हुई काली मिर्च भी डाल सकते हैं और साथ ही इसमें आधा चम्मच नमक ऐड करना है। प्रॉन में डालेंगे आधा नींबू का रस, आप इसमें विनेगर भी डाल सकते हैं एक चम्मच। और अच्छी तरह से सारे prawns को मैरिनेट कर लेंगे और आधे घंटे के लिए छोड़ देना है। यहाँ पर prawns को मैरिनेट कर लिया है। अब इन्हें साइड में रखते हैं। आप मुझे कमेंट करके बताइए किस कंट्री के शहर से इस वीडियो को देख रहे हैं और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने एक बर्तन ले लिया, इसमें डाला है मैंने आधा कप तेल और तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाने के बाद इसमें डालेंगे सबसे पहले कुछ खड़े मसाले। गरम मसाले में बड़ी छोटी इलायची, लौंग, जावित्री का एक छोटा सा टुकड़ा, दालचीनी, इन खड़े मसाले को डाल देंगे। अब इसमें डालेंगे दो बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को हमें बारीक काट कर डालना है और अच्छी तरह से भून लेना है जब तक ये थोड़ी सी सॉफ्ट ना हो जाए। लो टू मीडियम फ्लेम में प्याज काफ़ी अच्छी तरीके से सॉफ्ट हो गई है, बस इतना ही सही कलर हमें लाना है। अब इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट एक बड़ा चम्मच, छः से सात हरी मिर्च का पेस्ट ऐड करेंगे और मसाले को अच्छे से भून लेंगे। जैसे ही मसाला थोड़ा सा भुन जाएगा तो हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले पाउडर। तो सबसे पहले इसमें डाल देना है हमें आधा चम्मच हल्दी का पाउडर और एक चम्मच इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे। चिकन मसाला पाउडर आधा चम्मच ऐड करेंगे। आप मीट मसाला पाउडर भी डाल सकते हैं, कोई भी मसाला इसमें ऐड कर सकते हैं। आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर। अब सभी मसाले को हमें बहुत अच्छी तरीके से भून लेना है जब तक मसाले का कच्चापन निकल ना जाए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मसाला काफ़ी अच्छी तरीके से ड्राई हो चुका है। इसमें डाल देंगे हम मैरिनेट किया हुआ prawns. Prawns डालकर हल्की आंच में prawns को भूनेंगे जब तक ये थोड़ा सा वाइट ना हो जाए और उसी आंच में गल ना जाए। तो यहाँ पर मैंने भून लिया है बहुत अच्छी तरीके से और इसमें थोड़ा सा पानी भी ऐड किया है और पानी डालकर थोड़ा सा गला लेंगे। यहाँ पर मैंने दो बड़ी साइज़ के प्याज को गोल्डन फ्राई करने के बाद निकाल लिया है। प्याज को फ्राई करने के बाद साइड में रखते हैं, prawns की तरफ चलते हैं। ये काफ़ी अच्छी तरीके से गल चुका है। इसमें डालेंगे सबसे पहले आधा कप फ्रेश दही, इससे बहुत अच्छा, बहुत ही लाजवाब सा टेस्ट आएगा। एक चम्मच चिली फ्लेक्स ऐड करेंगे और साथ ही इसमें आधा चम्मच नमक डाल रही हूँ। नमक अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड करें क्योंकि मैरिनेट करते वक्त हमने नमक ऐड किया है। और जो हमने प्याज को फ्राई किया था उसको हाथों से मसलते हुए क्रश करके डाल देंगे।
अब prawns को मिक्स कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया था क्योंकि दही डालने के बाद दही फट जाती है। अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब इसका ढक्कन लगाएंगे और इनको दो से तीन मिनट के लिए हमें पका लेना है। कुछ मिनटों में prawns बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसमें डालेंगे आधा कप फ्रेश क्रीम। मलाई prawns बना रहे हैं तो इसमें क्रीम का इस्तेमाल भरपूर करना है। और इसमें डालेंगे मोटी और हरी मिर्च, दो से तीन स्लाइस मैंने इसमें ऐड किया है। आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर ऐड करेंगे और साथ ही ढेर सारा हरा धनिया डाल देना है। बस अच्छे से मिक्स करेंगे। फ्लेम को यहाँ मैं ऑफ़ कर रही हूँ। यहाँ पर हमारा जो मलाई prawns है बिल्कुल रेडी हो चुका है सर्व करने के लिए। तो मलाई prawns को rice के साथ, चपाती के साथ, किसी के भी साथ खाए, बहुत ही मज़ेदार लगती है। I hope आपको पसंद भी आएगा। फिर मिलेंगे नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।